हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आर चैनल मॉम्स किच्छन मैं हूँ वसुदा और आज हम लाए है फिर से आपके लिए बची होई रोटियों से एक खास रेसिपी आज हम बना रहे हैं बच्चों के फेवरेर रोटी टाकोस तो चलिए बनाना शुरू करते हैं रोटी टाकोस बनाने के सबसे पहले हम उसका मसाला प्यार करेंगे तो मैंने एक चढ़ाई लिए इसे मैं डाल रहे हूं आधा चमच बटर आप चाहिए तो घीया तेल भी डाल सकते हैं गैस की फ्लेंग स्लो रखेंगे बटर हल्का गर्म हो गया है अब ने फ्ले डाल रहे पती हुई प्यार आधा कटोरी बारिक पती हुई शुल्णा मेच चौथा कब उब्ले हुई स्वीट कॉन और एक कब पारिक पती हुई पता घंगे अब इन सभी वेजटेबल्स को हम अच्छी ताह से मिक्स कर लेंगे और एक मिनाटी इसे डोस्ट कर लेंगे मैं इसमें ड चौड़े से चिली फ्लैक्स पी डाल दीजिए बस अब इन सभी को अच्छी ताह से मिक्स कर दीजिए और कड़ाई को ढखकर इसे 2-3 मिनट के लिए भाप में पकने दीजिए तो ये देखिए 2-3 मिनट में सभी सबजें अच्छी ताह से पक गई हैं सौफ्ट भी हो गई ह बस इस समय गैस की फ्लिम को बन कर दीजिए और हमारा मसाला बनकर त्यार है आप इस मसाले को थोड़ा थंडा होने दीजिए तो चलिए अब मनाते रोटी टाकोस तो ये देखिए मेरे पास ये राट की बच्ची वही रोटिया है कभी ऐसा भी होता है कि हमारा आता जादा है तो कोई बात ही आप उसकी राट को पदली पदली रोटिया मनाता कर दीजिए और सुबह आपके नाश्ति की तैयारी हो जाए रोटी टाकोस का मसाला भी थंडा हो गया है तो इस खास रोटी टाकोस को बनाने के लिए मैं एक रोटी पर लगा रही हूं पीजा सॉस या प इसलिदे तलब पंपराइमें और मसाला लगाने की बाद इस परसंगी रोटी को फोलड कर देंगे अब दूसरे रोटी पर मैं लगा रही हूं स्टैंविच स्टैट आप इसी तरह से सैंविच स्टैट स्टैट की चेचप यद नियू लगाकर अलग-अलग लेप्टेस्ट सब्सक्राइब कर लिया है और इस पर हम लखेंगे रोटी टाकोस और अब इस पर यह बटर लगाता है इन्हीं दोनों तरफ से अच्छी तरफ से नीजम केंपर सेख लेंगे यकीन बाने जब आप इस तरह के रोटी टाकोस बनाएंगे तो बच्चों के साथ चान बड़ों को यह नाश्ता बहुत अच्छा लगेगा मेरे पच्चों को यह इतना पसंद है कि मुझे तो इस पेशले हैं टो हैं डोटी बनाकर इस नाश्ते को बनाना पड़ता है तो यह देखिए दौनों तरफ से रोटी अच्छी तैयसे से चुकी है आप इन डोट्यों को थोड़ा सा से खड़ा करके हम इसके किनारे भी सेख लेंगे तो बस लीजी कुर कुरी रोटी टाकोस बनकर तयार हैं अब इन्हें प्लेट पर निकालेजें और कटर से इन्हें आपनी मन पसंद शेप में काट लीजें तो देखा आपने बच्चे हुई रोट्यों से हम कितना टेस्टी और हल्दी नाश्टा त्यार कर सकते हैं तो आप भी इससे बनाईए और कमेंट करके मुझे जरूर बताईए कि आपको रस्टी कैसे दगी और हाँ अगर आप इससे कोई दूसा नाम देना चाते हो तो प्रेस वो भी मुझे जरूर बताईएगा मिलते हुँ आपसे नेक्स वीडियो में सब्सक्र के लिए जिए करें बाइए